कांग्रेस विधायक का शर्मनाक बयान, विधायक के बयान पर शिकायत दर्ज, ट्वीट कर मांगी माफी। चमोली में सड़क से वंचित है पाना और इनानी गांव के लोग, विरोध करने के लिए अपनाया नायाब तरीका, कंधे पर मोटरसाइकिल रखकर गांव तक पहुंचाया। गदरपुर में केंद्र सरकार के फैसले का स्वागत, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने जाहिर की खुशी, कहा विवाह की उम्र 21 वर्ष का फैसला काबिल तारीफ। पौड़ी में आयोजित किया गया जन आशीर्वाद कार्यक्रम, सतपाल महाराज का किया गया भव्य स्वागत, प्रधानों और क्षेत्र पंचायत सदस्यों ने थामा बीजेपी का दामन। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। यूं तो कांग्रेस राजनीति में नैतिकता का पाठ पढ़ाती रहती है, लेकिन अब कर्नाटक में उनके विधायक और वरिष्ठ नेता ने जो हरकत की है वो माफी लायक तो नहीं नजर आती। कर्नाटक में कांग्रेस विधायक और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष के आर रमेश कुमार ने दुष्कर्म का मजाक उड़ा दिया। वहीं चौतरफा घिरने के बाद विधायक के आर रमेश कुमार ने दुष्कर्म पर भद्दी और अश्लील टिप्पणी को लेकर माफी मांगी है। रमेश कुमार ने सोशल मीडिया पर माफी मांगते हुए कहा कि अपराध को छोटा करने का उनका इरादा नहीं था। वहीं विधायक के खिलाफ एक एनजीओ ने शिकायत दर्ज कराई है। रमेश कुमार ने ट्वीट में लिखा है कि मैं अब से अपने शब्दों को ध्यान से चुनूंगा। विधानसभा में दुष्कर्म के बारे में की गई उदासीन और लापरवाही पूर्ण टिप्पणी के लिए सभी से खेद व्यक्त करना चाहता हूं। मेरा इरादा गलत नहीं था या जघन्य अपराध को कम करने वाला नहीं था, लेकिन ये एक ऑफ द कफ टिप्पणी थी। मैं अब से अपने शब्दों को सावधानी पूर्वक आप सभी के सामने रखूंगा। ये पूरा मामला तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है और इस पूरे मामले को आज सदन में भी उठाया गया। कई ऐसी महिलाएं थी जो लगातार इसके खिलाफ आवाज उठाती हुई नजर आई। इसमें सबसे बड़ा नाम जो सामने आ रहा था वो था केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का। वो काफी ज्यादा नाराजगी जाहिर करती हुई नजर आई। उन्होंने कांग्रेस पर कड़ी टिप्पणी की और कहा कि कांग्रेस अब चुप क्यों है। सवाल ये भी थे कि आखिर सोनिया गांधी अब चुप क्यों है, क्यों जवाब नहीं दे रही हैं। कांग्रेस विधायक का ये बयान वाकई शर्मसार कर देने वाला है। इतना शर्मनाक बयान शायद ही किसी ने आज तक दिया हो, जिस तरह की बयानबाजी कांग्रेस के विधायक ने की थी, जिसके बाद उन पर शिकायत भी दर्ज कर ली गई है। वहीं उनके इस्तीफे की मांग भी लगातार की जा रही है। लेकिन जब मामला गर्माता हुआ देखा तो फिर विधायक ने ट्विटर पर एक पोस्ट करके माफी मांगी है। देखिए, कांग्रेस लगातार नैतिकता का पाठ पढ़ा रही है। कांग्रेस का नया नारा भी सामने आया था, प्रियंका गांधी जो लेकर आई हैं कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, लेकिन कर्नाटक के विधायक ने कहीं ना कहीं एक बार फिर से कांग्रेस को बहुत पीछे खींच दिया है और वरिष्ठ नेता ने जो हरकत की वो माफी लायक नजर नहीं आती है।
कांग्रेस नेता मनोज तिवारी हमारे साथ जुड़ गए हैं। मनोज जी, सबसे पहले News World India में आपका बहुत स्वागत है।
जी thank you very much.
Manoj ji, लगातार नैतिकता का पाठ कांग्रेस पढ़ाती है और कई सालों से पढ़ाती हुई आई है, तो बार-बार आखिर क्या रमेश जी को क्या हो जाता है कि बेतुके बयानबाजी करते हैं वो?
देखिए, एक चीज मैं आपको बताता हूँ, कांग्रेस ने कभी भी ये नहीं बोला है नैतिकता पाठ पढ़ाना और नैतिकता के आधार पर रहना, दोनों में फर्क है।
हम्म।
कांग्रेस नैतिकता को समझती है, कांग्रेस एक संस्कारगत पार्टी है।
हम्म।
मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जो उन्होंने कहा उन, उनको गलत इंटरप्रेट करने की कोशिश की जा रही है।
हम्म।
उनका ये कहना है कि अगर आप महिलाओं के ऊपर हो रहे अत्याचार या उनके साथ कोई घटना घटती है या इस तरीके की घटनाओं पर अगर आप रोकथाम नहीं करते हैं तो आप इसका मतलब मजे ले रहे हैं।
हम्म।
तो उनके का मतलब ये था कि आप शासन को नहीं चला रहे हैं, आपकी पद्धति खराब है, आप शासन पद्धति के प्रति बहुत ज्यादा जागरूक नहीं है।
हम्म।
उनके कहने का मतलब ये नहीं, ये नहीं था।
तो उसके तो ये जो ठीक है मनोज जी, ये जो पूरे सेंटेंस थे वो शब्द कुछ और भी हो सकते थे।
इसको इंटरप्रेट करके उसका दुष्प्रचार करने की कोशिश की जा रही है।
एग्जाम्पल देने के लिए इन्हीं शब्दों का इस्तेमाल करना जरूरी क्यों था?
देखिए शब्दों का, देखिए मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ, शब्दों का और शब्दों को समझना ये दोनों में बहुत फर्क है।
हम्म।
ये तो निर्भर करता है कि आप किसी चीज को किस तरीके से समझ रहे हैं।
जी। हम्म।
और एक चीज कहावत है, जाकी रही भावना जैसी तिन मोर देखी तिन तैसी। आपको लगता है कि अगर इस तरीके की कोई बात को वो बता रहे हैं तो उसको समझना होगा कि उनके कहने का मतलब महिलाओं की सुरक्षा को लेकर के था और उसको गलत इंटरप्रेट।
हम्म।
देखिए दरअसल भारतीय जनता पार्टी की आदत है और भारतीय जनता पार्टी अपन जिनके दल में चिन्मयानंद जैसे और कुलदीप सेंगर जैसे लोग हों वो नैतिकता का पाठ पढ़ाएं, ये तो बहुत हास्यास्पद है।
हम्म। नहीं, अगर यही शब्द किसी बीजेपी नेता के होते, विधायक के होते, तब भी क्या आपके जो सोच है वो यही रहती कि गलत तरीके से इसे इंटरप्ट किया जा रहा है?
मैंने आपको बोला तो कि कौन सी संस्कार की पाठ पढ़ा भारतीय जनता पार्टी पढ़ा रही है, जो पूरे देश में सबको जानता है कि महिलाओं के ऊपर हो रहे अत्याचार।
हम्म।
एनसीआरबी की रिपोर्ट देख लीजिए, जो भारतीय जनता पार्टी के शासित प्रदेश है वहां महिलाओं के ऊपर अत्याचार ज्यादा है और जो लोग इन चीजों में शामिल हैं वो लोग कौन हैं?
हम्म।
वो लोग भी भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए लोग हैं। तो जो लोग इस तरीके की वारदात करते हैं, इस तरीके की जघन्य अपराध करते हैं और वो कांग्रेस को नैतिकता पाठ पढ़ाते हैं। देखिए एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरी बात तो सुनिए एक मिनट में।
मनोज जी देखिए, अगर ऐसे ऐसे हम आंकड़े निकालेंगे तो बातें बहुत लंबी हो जाएंगी। मैं सिर्फ आपसे ये जानने की कोशिश कर रही हूं कि आपके हिसाब से, आपकी आ, सोच से क्या जो क्या रमेश जी ने बोला है वो गलत नहीं है?
देखिए शब्द अलग हो सकते थे, लेकिन एक बात जरूर है कि उनकी सोच जो थी बिल्कुल गलत नहीं थी और उनके कहने का मतलब है महिलाओं पर हो रहे अत्याचार को सरकार को पूरी गंभीरता से लेते हुए उसको बंद करना चाहिए।
हम्म। हम्म। तो एक्शन लेने की मांग लगातार हो रही है, उन्हें बर्खास्त करने की मांग हो रही है, तो क्या आगे कांग्रेस एक्शन लेगी?
देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, चुनाव का वक्त है, भारतीय जनता पार्टी जितने भी हथकंडे वो अपनाती है, कर रही है, उसको करना जो राजनीति में परिभाषा है This is a game of rebel rousing, वो कर रही है भारतीय जनता पार्टी।
हम्म। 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 प्रियंका गांधी यूपी में इन दिनों एक नारा लेकर आई हैं, लड़की हूं लड़ सकती हूं। इस नारे को आज सदन में भी उठाया गया और संबित पात्रा ने इस नारे को कोट अनकोट करके एक ट्वीट किया है और कहा कि अब क्यों नहीं प्रियंका गांधी बोल रही हैं। आपकी टिप्पणी इस पर?
देखिए, संबित पात्रा का जहां तक सवाल है, संबित पात्रा को हम लोग बिल्कुल एक जोकर की तरह समझते हैं और कोई गंभीर व्यक्ति उनको बगैर जानकारी के कुछ भी बोलते हैं और दरअसल भारतीय जनता पार्टी उनको प्रवक्ता बनाकर इसलिए ही रखी है।
हम्म हम्म
देखिए, एक चीज है, अगर किसी चीज को गंभीरता से समझा जाता तो प्रियंका गांधी का जो uttar pradesh में नारा है वो पूरे देश के लोगों को उसको आश्वस्त करनी चाहिए।
अच्छा। हम्म
तो बहुत बढ़िया नारा है। महिलाओं के सशक्तिकरण के ऊपर प्रधानमंत्री जी बहुत लंबी लंबी बातें करते हैं और प्रियंका गांधी अगर वो महिला सशक्तिकरण की बात कह रही हैं तो उनको तो शाबाशी देनी चाहिए, उनको तो प्रियंका गांधी का धन्यवाद देना चाहिए।
हम्म ठीक है, लेकिन अगर इस पर एक,
छूट भारतीय जनता पार्टी को कहाँ हो सकती है?
ठीक है, राहुल गांधी या प्रियंका गांधी की एक टिप्पणी अगर इस पर मिल जाती तो शायद आम जनता भी कहीं ना कहीं शांत बैठ जाती। सोशल मीडिया पर इतनी जो बखिया उधेड़ी गई है वो नहीं होती।
देखिए, राहुल जी हमारे बहुत बड़े नेता हैं और प्रियंका गांधी जी और राहुल गांधी जी का ये सवाल है तो आपको उन्हीं से पूछना पड़ेगा।
हम्म चलिए ठीक है, आप कांग्रेस से जुड़े हुए हैं तो सवाल आपसे ही मैं पूछूंगी क्योंकि पार्टी को कई सालों से आप देखते आ रहे हैं, पार्टी के कई साथ कई सालों से आप जुड़े हुए हैं।
नहीं, मैंने बोला तो मैंने बोला ये कि पूरी गंभीरता से जो बयान है और महिला सशक्तिकरण के ऊपर प्रियंका गांधी जी का जो, जो नारा है उस पर मोदी और मंत्रिमंडल को उस पर अमल करनी चाहिए।
हम्म ठीक है मनोज जी, मैं समझ रही हूँ आपकी बात को, आपकी बात को मैं समझ रही हूँ। ठीक है, आपकी बात को मैं समझ गई हूँ कि उन आपके लिहाज से वो शब्द उन्होंने गलत इस्तेमाल किए, लेकिन उनका इरादा नेक था, आप ये कहना चाह रहे हैं। चलिए, आपको बहुत शुक्रिया News World India के साथ जुड़ने के लिए, हमें समय देने के लिए। तो ये जो बयान सामने आया था जिसको लेकर कांग्रेस की किरकिरी हर तरफ हो रही है, अब इससे बचने की कोशिश कहीं ना कहीं कांग्रेस करती हुई नजर आ रही है। साथ ही साथ जैसा कि अभी हमारे साथ प्रवक्ता जुड़े हुए थे, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि उनके शब्द गलत हो सकते हैं लेकिन उनकी इरादा बिल्कुल भी गलत नहीं था। वो इस मामले को बहुत ज्यादा गंभीरता से दिखाना चाहते थे, लेकिन उनके बयान को गलत तरीके से पेश किया गया है। लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है ये तो कांग्रेस ही बता सकती है। तो कांग्रेस विधायक का शर्मनाक बयान सामने आया है जिसको लेकर चौतरफा उनकी कहीं ना कहीं निंदा की जा रही है और उनके बर्खास्तगी की मांग की जा रही है। साथ ही साथ कहा जा रहा है कि कांग्रेस अब क्यों चुप है, कांग्रेस अब क्यों नहीं कुछ बोल रही है। अगर बीजेपी ऐसा करती तो फिर कांग्रेस सवाल उठाती, लेकिन अपने लोगों पर कांग्रेस कोई एक्शन नहीं लेती है। वहीं इस ट्वीट के बाद कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि इस पूरे मामले को ठंडे बस्ते में लाने की कोशिश भरपूर की जा रही है।
चमोली के दशौली ब्लॉक निजमुला घाटी क्षेत्र में पाना और ईरानी गांव आज भी सड़क से वंचित है। ग्रामीणों और जनप्रतिनिधियों ने कई बार शासन प्रशासन से गांवों को सड़क से जोड़ने की मांग की, लेकिन आज तक गांवों में सड़कें नहीं पहुंची हैं। विभाग और सरकार की उदासीनता से नाराज ईरानी गांव के युवाओं ने विरोध का नायाब तरीका निकालते हुए कंधे पर मोटरसाइकिल रखकर गाँव तक पहुंचा दिया। उनका कहना है कि सालों से सड़क का इंतजार करते करते लोग थक चुके हैं। उन्होंने सरकार को आईना दिखाने के लिए बाइक को कंधे पर रखकर गांव तक पहुंचाया है। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। विरोध करने का ये नायाब तरीका, सरकार को आईना दिखाने की यहाँ पर भरपूर कोशिश की गई है। मोटरसाइकिल को कंधे पर रखा है और पैदल चलते हुए ये युवक जो हैं वो नजर आ रहे हैं। सड़कों की मांग लगातार की जा रही है, लेकिन अब तक सड़कें जो हैं वो गांव तक नहीं पहुंची है, जिससे आम जनता बेहद नाराज नजर आती है। लखनऊ पहुंचे योगी आदित्यनाथ क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
निकाला गया होगा। मेरा जो श्रृंगवेरपुर का राज्य है, आप इसका राज करिए, मैं आपके साथ खड़ा हूं। वह निषाद राज ही थे, वे आपके पूर्वज ही थे। और इसीलिए मैं कहता हूं कि कोई भी निषाद, भारत का निषाद समुदाय का अनुयायी कोई भी होगा, वह सबसे अधिक प्रसन्न हुआ होगा जिस दिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने अयोध्या में भगवान राम के भव्य मंदिर का शिलान्यास किया था। सबसे अधिक प्रसन्नता कही थी और इसीलिए हमारी सरकार ने तय किया। मुझे बार-बार प्रधानमंत्री जी भी और माननीय गृह मंत्री जी भी इस बात को कहते थे कि भगवान राम का मंदिर विवादित स्थल पर लोगों ने उस स्थल को विवादित करने का प्रयास किया था, हम लोगों ने लड़ाई जीती है। आज वहां पर भगवान राम के मंदिर के लिए बनाए गए ट्रस्ट के माध्यम से भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है। लेकिन श्रृंगवेरपुर में निषाद राज और भगवान राम की मैत्री का एक भव्य स्मारक सरकार को बनाना चाहिए। और भाइयों बहनों, उस पर भव्य कार्यक्रम हमारा चल रहा है, जो डॉक्टर संजय निषाद जी ने जो बताया है। भारतीय जनता पार्टी बोलती नहीं है, सरकारें करके भी दिखाती हैं। याद करिए 2015-16 में जब समाजवादी पार्टी की उस समय की सरकार, उस समय की सरकार जब वहां पर अव्यवस्था पैदा करने का प्रयास कर रही थी, और भाइयों बहनों, उस अव्यवस्था के माहौल में जब डॉक्टर संजय निषाद की हत्या करने का पिछली सरकार ने प्रयास किया था, उस प्रयास को, उस दुस्साहस का मुंह तोड़ जवाब गोरखपुर में सांसद रहते हुए तब मैंने ही दिया था। और तब हम लोगों ने कहा था कि सरकार को, किसी भी सरकार को व्यवस्था फैलाने की छूट नहीं दी जाएगी। और भाइयों बहनों, डॉक्टर संजय निषाद को मेडिकल कॉलेज में, जेल से मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाने का मामला रहा हो या उन्हें न्याय दिलाने का कार्य पूरी प्रमुखता के साथ अगर इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का कार्य किया था तो भारतीय जनता पार्टी ने उस समय भी किया था। और आज इसीलिए एक बार फिर से हम लोग आपके बीच आए आपसे कहने के लिए, भारतीय जनता पार्टी जो कहती है सो करके दिखाती है। और भारतीय जनता पार्टी और निषाद पार्टी का एक गठबंधन इस बात को लेकर के एक बार फिर से आपके पास आया है आपसे कहने के लिए। हम लोग केवल कहते नहीं, याद करिए निषाद समुदाय को, निषाद समुदाय को ग्रामीण क्षेत्र में मछली का पट्टा दिलाने की कार्रवाई किसी ने की थी तो उन्नीस सौ इक्यानवे में माननीय श्री कल्याण सिंह जी ने किया था। और कल्याण सिंह जी से चली आ रही है प्रथा आज भी हमारी सरकार ने बरकरार रखा। सपा बसपा की सरकार ने उसको बंद करने का प्रयास किया था, लेकिन हमारी सरकार ने उसको फिर से बहाल किया है। और आज यही हम कहने के लिए आए हैं कि भाइयों बहनों, जब भारतीय जनता पार्टी और निषाद पार्टी का एक गठबंधन मजबूती के साथ इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का कार्य कर रहा है, तो स्वाभाविक रूप से सपा, बसपा, कांग्रेस को पीड़ा होनी स्वाभाविक है, क्योंकि अत्याचार और अन्याय इन लोगों ने किया था। ये आगे भी इस प्रकार का कुत्सित प्रयास करेंगे, लेकिन हम सबको मिलकर के एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनाने के लिए पूरी मजबूती के साथ कार्य करना होगा। इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से आप सबको आश्वस्त करता हूं कि uttar pradesh के अंदर अन्याय किसी के साथ नहीं होगा।
शोषण किसी का नहीं होगा, लेकिन जो माफिया और पेशेवर अपराधी सत्ता का संरक्षण प्राप्त करके अराजकता पैदा करते थे, उनके खिलाफ सरकार का बुलडोजर इसी प्रकार से चलता रहेगा। ये कहते हुए मैं एक बार फिर से आज के इस कार्यक्रम में माननीय गृह मंत्री जी का हृदय से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। डॉक्टर संजय निषाद जी को हृदय से एक सफल आयोजन के लिए बधाई देता हूं। धन्यवाद। जय जय श्री राम।
तो लखनऊ से योगी आदित्यनाथ को आप सुन रहे थे, जहां उन्होंने विपक्ष पर हमलावर होते हुए नजर आए। साथ ही साथ उन्होंने विपक्ष पर करारा प्रहार भी किया है और कहा है कि हमारी सरकार में लगातार विकास हुआ है प्रदेश का और आने वाले समय में भी होगा। और आगे बढ़ते रुख करेंगे खबरों का। बैराज पुल पर शराब का ठेका खोलने के लिए भूमि चयन करने पहुंचे पीडब्ल्यूडी, राजस्व और वन विभाग के अधिकारियों ने अनुज्ञापी की जमकर बहस हो गई। मामला इतना बढ़ गया कि अनुज्ञापी ने बिना इजाजत बैराज पुल के बगल में खड़ी भूमि पर मजदूरों से गड्ढे खुदवाने शुरू कर दिए। वाद विवाद बढ़ते ही पुलिस मौके पर पहुंची और लॉ एंड ऑर्डर का ख्याल रखने की नसीहत देते हुए शांतिपूर्ण तरीके से समस्या का समाधान करने को कहा। करीब तीन घंटे तक बहसबाजी होने के बाद अनुज्ञापी को बिना ठेका खोले बेरंग लौटना पड़ा। तो बैराज पुल पर फिर नहीं खुला शराब का ठेका। पुलिस ने कहा लॉ एंड ऑर्डर का ध्यान रखें। करीब तीन घंटे तक ये बहस चलती रही, लेकिन अनुज्ञापी को बेरंग वहां से लौटना पड़ा।
एनओसी किसी के द्वारा नहीं दी गई है। डीएम साहब के आदेश थे कि पीडब्ल्यूडी राजस्व विभाग और फॉरेस्ट वाले संयुक्त निरीक्षण करेंगे। उसके बाद जो भी जिसका भी स्वामित्व होगा उसके द्वारा एनओसी दी जाएगी। उसके बाद ही यहाँ पे जो कुछ होगा होगा। तो इनके द्वारा यहाँ ज़बरदस्ती जो है गड्ढे खोदे जा रहे हैं। जी।
तो सड़क ये सड़क है किसकी है?
एक्चुअली ये सड़क जो है ये फॉरेस्ट, ये ज़मीन फॉरेस्ट की थी और एट्टी एट्टी सेवन में जो है ये पीडब्ल्यूडी को हस्तांतरित हुई थी निर्माण कार्य के लिए, लेकिन इन शर्तों पे हस्तांतरित हुई थी ये ज़मीन कि निर्माण कार्य के बाद ये ये जो है रिजर्व फॉरेस्ट्री रहेगा और ये ज़मीन जो है वन विभाग को वापस हो जाएगी।
गदरपुर में लड़कियों की शादी की उम्र 21 साल प्रस्ताव केंद्र सरकार की तरफ से लाए जाने पर मकनपुर गांव सभा के आंगनबाड़ी कार्यकर्ती मनप्रीत कौर ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि केंद्र सरकार ने लड़कियों की शादी की उम्र 21 साल कर दी है, जो कि बेहद सराहनीय कदम है। इस कार्य की जितनी सराहना की जाए कम है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में आंकड़े बाजी से अलग बाल विवाह की समस्या गंभीर बनी हुई थी और इस कानून के बन जाने से बाल विवाह पर रोक लगाने में भी मजबूती मिल सकेगी।
कोटाबाग ब्लॉक के अंतर्गत काश्तकार विकास समिति कोटाबाग गिनती गांव सभागार में इफ्को की तरफ से किसान सभा का आयोजन किया गया, जिसमें सभी जिलों में राष्ट्रीय स्तर पर प्राकृतिक खेती, जीरो बजट फार्मिंग पर विस्तार से चर्चा की गई। वहीं इस सभा में किसानों की खेती में होने वाले फालतू खर्चों के बारे में बताया गया और कहा गया कि किसान अपने खेतों में ज्यादा से ज्यादा यूरिया और केमिकल का इस्तेमाल करके अपना ही नुकसान करता आ रहा है। अगर किसान अपने खेतों पर अपने घर के बने जैविक दवाइयों का इस्तेमाल करते तो उससे खेती अच्छी हो जाएगी। 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपनी तैयारियों में जुटी हुई है। वहीं इस तैयारियों को लेकर प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है। आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर हरिद्वार डीएम ने किस तरह तैयारियां की हैं, चलिए आपको दिखाते हैं।
हमारे साथ हरिद्वार के जिलाधिकारी डॉक्टर विनय शंकर पांडे जी मौजूद हैं। विधानसभा 2022 की सरगर्मियां तेज हैं, प्रशासन की क्या तैयारियां हैं, बात करते हैं। सर, आपका स्वागत है News World India में।
धन्यवाद।
सर, 2022 चुनाव को लेकर बिगुल बज चुका है, सरगर्मियां तेज है, प्रशासन की क्या तैयारियां हैं?
देखिए, इस 2022 का जो सामान्य निर्वाचन है और उसकी जो प्रारंभिक तैयारियां होती हैं, माननीय निर्वाचन आयोग के आदेशानुसार वो सारी तैयारियां लगातार की जा रही हैं। और जब माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा इसकी विधिवत घोषणा की जाएगी तब उसके उपरांत वो आपको तैयारियां दिखने भी लगेंगी। लेकिन हमारा जो इंटरनल होमवर्क है वो निर्देशानुसार जो उसकी टाइम लिमिट है, सबसे महत्वपूर्ण देखिए इसमें होता है एक नवंबर से जो हमारा ई रोल अपडेशन का काम चल रहा है, जिसमें मतदाता संक्षिप्त पुनरीक्षण कहते हैं, और जिसमें 30 नवंबर तक की तिथि थी, और जिसमें जो लोग वोटर छूट गए हैं या जिन जिनको किसी अपनी रोल लिस्ट से नाम कटवाना है, नाम का परिवर्तन शुद्धिकरण जिसका होता है, या कोई बूथ चेंज होना है, वो सारी प्रक्रिया फॉर्म प्राप्त हो गए थे और तकरीबन सतहत्तर हज़ार इस तरह के प्रार्थना पत्र प्राप्त हुए थे। और ये बड़ा ही हर्ष का विषय है कि हमारे 18 साल जिन लोगों की कंप्लीट फर्स्ट जनवरी 2022 को हो रहे हैं, उनको भी अवसर मिला है, तो उन लोगों ने भी इसमें अप्लाई किया है। तो इस वक्त वो उसके अपडेशन का काम चल रहा है और जैसा कि आप विदित है कि 5 जनवरी को इसका प्रकाशन होगा। इसी प्रकार से जो प्रबंधन होता है, कितने कर्मचारी चुनाव में ड्यूटी में लगेंगे, सभी विभागों से उसकी सूचनाएं प्राप्त की जा रही हैं और उसके भी डिजिटाइजेशन का कार्य चल रहा है। कितने व्हीकल की आवश्यकता होगी, मतदान केंद्रों पर क्या स्थिति है, उसके भी हम लोग लगातार हमारी जो टीम्स हैं, हमारे जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, एस डी एम्स हैं, वो दे सूचनाएं दे रहे हैं कि किस मतदान केंद्र पर कोई कमी तो नहीं है। जो मिनिमम एश्योर्ड फैसिलिटी की बात होती है, चाहे ड्रिंकिंग वाटर की, दिव्यांग मतदाताओं के लिए रैंप की, प्रकाश की व्यवस्था, बिल्डिंग की हालात, इन सब पर भी कार्य चल रहा है। तो कुल मिलाकर जो प्रिपरेटरी तैयारी होती है वो सारी तैयारियां हमारी युद्ध युद्ध स्तर पर उस पर कार्य चल रहा है।
सर, बात करें कि हर बार चुनाव जब भी आता है तो बाहुबली, धनबल और शराब माफिया सक्रिय हो जाते हैं। इसको रोकने के लिए डॉक्टर विनय शंकर प्रसाद पांडे जी जो एक तेज तर्रार जिलाधिकारी माने जाते हैं, उनकी क्या तैयारी है अलग से?
देखिए, ये जो, जो आपने जिन बिंदुओं को बताया है ये विशुद्ध रूप से लॉ एंड ऑर्डर से जुड़े विषय हैं और इसमें हम लोगों ने जो एक सेट ड्रिल होती है उसके हिसाब से सभी संबंधित विभाग हैं, चाहे वो हमारा आबकारी विभाग हो, पुलिस डिपार्टमेंट हो, उनको बड़े स्पष्ट निर्देश हैं कि आप इन चीज़ों पर विशेष गतिविधियों पर ध्यान रखें। और एज डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तो मैं कह सकता हूँ कि कम से कम Uttarakhand हमारे हरिद्वार में कोई ऐसी कोई माफिया, धन बल, इसका ऐसा कोई अभी तक कोई इशू पहले भी नहीं आया है और काफ़ी शांतिपूर्ण प्रदेश है, शांतिपूर्ण हमारा ज़िला भी है। हम लोगों ने अभी इंटर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के जो जिला मजिस्ट्रेट होते हैं उनके साथ भी, जैसे सहारनपुर के साथ और बिजनौर के साथ बैठक हो गई है, मुजफ्फरनगर के साथ भी बैठक होने वाली है, तो आपस में कोऑर्डिनेशन रखने के लिए भी हम लोग कार्य कर रहे हैं।
सर, जैसे यहाँ हरिद्वार में ग्यारह विधानसभाएं हैं, इनमें से सबसे ज़्यादा सेंसिटिव कौन सी विधानसभा को मानते हैं आप?
देखिए, पूरा निर्वाचन सेंसिटिव होता है, चाहे वो कोई पर्टिकुलर विधानसभा हो, निर्वाचन का हर कार्य बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही संवेदनशीलता से, केवल एकमात्र ये तात्पर्य नहीं लगाया जाना चाहिए कि वहाँ कोई लाइन ऑर्डर की प्रॉब्लम है या वहाँ कोई ऐसा खतरा है जो क्रिटिकल और हाइपर क्रिटिकल वो हो, ऐसा नहीं होता। देखिए, निर्वाचन का जो संपूर्ण कार्य होता है बहुत ही सेंसिटिव होता है। जिस शब्द का आपने इस्तेमाल किया उसमें हर कर्मचारी को, हर पुलिस पर्सनल को और उस कार्य में लगे हुए सभी लोगों को बहुत ही सेंसिटिव होकर कार्य करना पड़ता है। प्रयास ये होना चाहिए कि अधिक से अधिक लोग मतदान में प्रतिभाग करें, स्वतंत्र और निष्पक्ष मतदान हो। और जहाँ तक आपके प्रश्न पूछने का जो आशय था, तो ये जब इलेक्शन डिक्लेयर हो जाता है और नॉमिनेशन की प्रक्रिया चलने लगती है, किस जगह से कौन कैंडिडेट आ रहा है उसके आधार पर ही तय होता है कि किस किस क्षेत्र पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है, कौन ज़्यादा संवेदनशील इलाका है या कौन नहीं है।
सर, आखिरी सवाल, हम भी लंबे समय से चुनाव को कवर करते आ रहे हैं, क्या इस बार कुछ अलग से देखने को मिलेगा जिलाधिकारी द्वारा महोदय?
नहीं, देखिए, निर्वाचन की जो प्रक्रिया होती है इसमें कोई आप अपना इनिशिएटिव जैसा कोई इशू नहीं होता।
माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचन प्रक्रिया के प्रारंभ होने से लेकर और उसकी समाप्ति तक के सभी चीज़ें बहुत ही विस्तार के साथ उनके गाइडलाइंस होती हैं। हमारे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट की सारी व्यवस्थाएं हैं, समय समय पर माननीय निर्वाचन आयोग की जारी हुई गाइडलाइन होती हैं और बड़ी विस्तृत और बहुत ही मतलब इतनी इतनी क्लैरिटी होती है उसमें कि उस उस कार्य में लगे हुए लोग यदि एक एक लाइन का अक्षरशः पालन करें तो निर्वाचन स्वतंत्र और शांतिपूर्ण संपन्न कराने में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। और साथ ही साथ यदि माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा कोई इनिशिएटिव लिया जाता है तो तदनुरूप कार्य करें।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ जिला अधिकारी महोदय डॉक्टर विनय शंकर पांडे जी, जिन्होंने बताया कि चुनाव की किस तरीके से पूर्ण रूप से तैयारियां कर ली गई है और युद्ध स्तर पर तैयारियां जारी हैं। अपने सहयोगी वसीम के साथ Mohammad Azeem, news world India, Haridwar.
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।